प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा आठ का पाठ दस पढ़ेंगे क्रिया। बच्चों, क्रिया का अर्थ है काम। तोता मिर्च खाता है, बारिश हो रही है, बच्चा दौड़ता है। काम करना या होना पाया जा रहा है, इसलिए यहाँ पर क्रिया है। बच्चों, क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं, जिन मूल अक्षरों से क्रियाएँ बनती हैं। जिस शब्द से किसी काम का करना या होना समझा जाए, उसे क्रिया कहते हैं, जैसे पढ़ना, खाना, पीना आदि। सकर्मक क्रिया, जिस क्रिया का कर्म होता है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। जतिन सेब खाता है, यहाँ पर सेब कर्म है, जतिन कर्ता और खाता है क्रिया, इस प्रकार यह सकर्मक है। अकर्मक क्रिया में कर्म नहीं होता। जतिन दौड़ रहा है, जतिन कर्ता, दौड़ रहा है क्रिया है, इस प्रकार यह अकर्मक क्रिया है। क्रिया पर लिंग का प्रभाव, लड़का पढ़ रहा है, लड़की पढ़ रही है। क्रिया पर वचन का प्रभाव, लड़का पढ़ रहा है, लड़के पढ़ रहे हैं। इसके आगे का भाग हम भाग दो।